सिंपल कढ़ी की रेसिपी तो बहुत ही इजी होती है। तो चलिए आज मैं Mere waali Masala Kadhi की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो हाई व्यूअर्स, awesomeblossom channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। INGREDIENTS और उनकी क्वांटिटी एटसेट्रा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। यहाँ पर मैं जो मैंने चेंजेस किए हैं सिंपल कढ़ी बनाने में वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो यहाँ मैंने दही को पानी में जैसे नॉर्मली हम मिक्स करके कढ़ाई में डाल लेते हैं। इसके बाद एक कटोरी मैंने उसमें besan डाला और एज यूजुअल जैसे हम उसमें haldi, नमक, मिर्च, मसाले जो भी हम डालते हैं उसको तो हम नॉर्मल कढ़ी की तरह ही तैयार करेंगे। तो यहाँ मैंने ये सारी चीज़ें मिक्स कर दी हैं। थोड़ा बहुत अगर आप सर्विंग स्पून से चलाना चाहें तो चलाएं, और अगर आपके पास ब्लेंडर है तो बहुत ही इजी हो जाएगा काम। तो ब्लेंडर से करने से ये फ़ायदा होता है कि उसमें जितने भी लम्स होते हैं वो बिल्कुल हट जाते हैं और एक क्रीमी सा टेक्सचर आ जाता है। 15 टू 30 सेकेंड तक आप ब्लेंड कर सकते हैं इसे, जिससे कि ये बिल्कुल ही स्मूथ हो जाता है। और फ्लेम एकदम स्लो रखनी है। जैसे ही ब्लेंडर का काम ख़त्म होता है तब आप इसको स्लो से मीडियम फ्लेम पर आराम से कर सकते हैं। यहाँ एक चीज़ और मैं बता दूं कि जब मैं मसाले डाल रही थी तो जो मेथी के दाने होते हैं वो भी मैंने तभी इसमें डाल दिए थे मसालों के साथ। थोड़ा सा पानी मैंने इसमें और डाला है क्योंकि मुझे लग रहा था ये अभी ही इतनी काफ़ी थिक हो गई है। दूसरी तरफ मैंने क्या किया है, इसका तड़का तैयार किया है। एक साइड तो मेरी कढ़ी बन ही रही है, ये कढ़ी बनेगी 45 से 50 मिनट्स तक। तो यहाँ पर ये मैंने जो तड़का की तैयार किया है उसमें छोटी स्पून, टी स्पून जो होती है उतना ही मैंने oil लिया है। इसके बाद मैंने उसमें सरसों के थोड़े से दाने जो mustard seeds होते हैं और 1/4 छोटी चम्मच जो है zeera डाला। और इसके बाद मैंने एक प्याज जो है वो बिल्कुल बारीक ग्रेट करके रखी हुई थी वो भी इसमें मैंने डाल दी। क्योंकि ये दही मेरी खट्टी थी इसलिए मैंने इसमें टमाटोज़ नहीं किए, नहीं तो मैं इसमें एक टमाटर और डालती। तो अगर आपका दही जो है वो फ्रेश है या मतलब खट्टा नहीं है तो आप इसमें एक टमाटर, छोटा टमाटर भी कट करके डाल सकते हैं। इसके बाद अच्छे से उसको फ्राई कर लीजिए। इसके बाद आप थोड़ी सी जो ये अभी कढ़ी थोड़ी सी कच्ची है उसको इसमें थोड़ा सा एक चमचा डाल देंगे, क्योंकि मैंने जो oil है वो बहुत ही कम लिया है, क्योंकि छोटी टीस्पून थी तो इसलिए मैंने जो है इसमें थोड़ी सी कढ़ी मिला दी जिससे कि उसको थोड़ा सा फ्राई होने में इजी हो जाए। और इसके बाद बॉयल जो आ गया था कढ़ी में उसमें मैंने ये उसी टाइम तड़का भी उसमें डाल दिया। तो ये मसाला जो है पूरा इसमें अच्छे से हम मिक्स कर देंगे।
बड़ी ही अच्छी खुशबू आने लगती होती है इस टाइम तक। इसके बाद बारी आती है पकौड़ियों की। तो इसका भी मैं पकौड़ियों का भी मैं एक वीडियो जो है ज़रूर अपलोड करूँगी। ये मैंने नॉर्मल बेसन की पकौड़ी नहीं है, ये मैंने मूंग की दाल भिगोकर उसकी पकौड़ियाँ बनाई थी छोटी छोटी तो ये जब पूरी तैयार हो जाती है, प्रिपेयर हो जाती है ये, जब फिफ्टी मिनट्स हो चुके, इसके बाद मैंने इसमें पकौड़ियाँ भी डाल के इसको थोड़ी देर के लिए ढक दिया, गैस बंद कर दी। इसके बाद जो है मैं सर्व करती हूँ इसको। तो आप इसको राइस के साथ खाइए या चपातीज़ भी आप साथ में इसके खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है हर हाल में, बच्चों को भी पसंद आती है, बड़ों को भी पसंद आती है। तो ये रही Mere waali Masala Kadhi. आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही easy recipe है और बहुत आसानी से बन जाती है ये। तो ये सिंपल सी कढ़ी में ये ट्विस्ट आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिएगा, प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी यूज़फुल इन्फॉर्मेशन या फिर किसी इंटरेस्टिंग सी रेसिपी के साथ फिर मिलते हैं। तब तक बाय बाय, टेक केयर।